हे फ्रेंड्स, वेलकम. कैसे हैं आप सब? आशा है फ्रेंड्स आप सभी स्वस्थ होंगे। आज की रीडिंग में फ्रेंड्स हम चेक करेंगे आपके पर्सन की करंट फीलिंग्स क्या हैं, उनका नेक्स्ट एक्शन क्या हो सकता है, कब तक हो सकता है, एंड मीनवाइल आप लोगों के लिए क्या गाइडेंस है। रीडिंग फ्रेंड्स टाइमलेस, जनरल और कलेक्टिव है। Without much further ado let's get started. Please universe बताएं मेरे व्यूअर्स के पार्टनर्स की करंट फीलिंग्स क्या हैं। सोरो, आपको बहुत मिस कर रहे हैं। अगर आप लोग सेपरेटेड हैं या फिर लेस कॉन्टैक्ट जोन में हैं तो मैं बता दूं कि आपके पर्सन आपको बहुत याद कर रहे हैं, आपके लिए तड़प रहे हैं, आपके लिए परेशान हैं। आपके साथ बिताए गए मोमेंट्स उन्हें बहुत याद आ रहे हैं, आपके साथ बीती हुई बातें उन्हें बहुत याद आ रही हैं, आपकी कमी उन्हें बहुत खल रही है। बाय हार्ट चाहते हैं कि आप उनके पास हों, वो आपके पास हों एंड इस लाइफ को एंजॉय करें। नाइन की एनर्जी है तो कोई रफ साइकिल आप दोनों के बीच में है जो ख़त्म होने तो वाला है, लेकिन इस टाइम बहुत पेनफुल है। आपके पर्सन बहुत पेन में, बहुत दर्द में दिखाई देते हैं और आपको याद करते करते काफ़ी ज़्यादा डिप्रेशन में आपके पर्सन चले गए हैं। उनकी हेल्थ भी अच्छी नहीं रहती और काफ़ी ज़्यादा परेशान रहने लगे हैं। और चेक करते हैं आपके पर्सन की करंट फीलिंग्स क्या हैं आपको लेकर। पॉलिटिक्स, उन्होंने आपको धोखा दिया, चीट किया, आपके ओवर किसी और को चूज़ किया या फैमिली की सुनकर किसी के मैनिपुलेशन में आकर आपको छोड़ दिया। जो भी किया हो उन्होंने आपके साथ, लेकिन आज उन्हें अपने किए का बहुत पछतावा है। क्यों? क्योंकि वो बहुत पेन में हैं, बहुत तकलीफ़ में हैं, बहुत परेशान हैं। लोगों के सामने अपना फेस हमेशा हंसता हुआ लेके जाते हैं, लेकिन अंदर से उतना ही ज़्यादा डिस्टर्ब हैं। दोहरी ज़िंदगी जी जी कर अब आपके पर्सन थक चुके हैं और उन्हें समझ में आ चुका है कि उनकी लाइफ में प्रॉब्लम्स इस वजह से हैं क्योंकि उन्होंने बहुत ही ब्यूटीफुल से दिल को तोड़ा है और वो दिल है आपका। अब बाय हार्ट जो एक्शन वो उस टाइम नहीं ले पाए, अब वो एक्शन लेना चाहते हैं। आपके साथ कंप्लीशन चाहते हैं, आपके साथ रीयूनियन चाहते हैं, आपके साथ वेडिंग चाहते हैं। तो अब आपके पर्सन अवेयर हो चुके हैं, अवेकन हो चुके हैं, आपके बिना उन्हें कुछ भी अच्छा नहीं लग रहा है। मिसिंग एनर्जी बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, आपको बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हैं और हो सकता है कि अब वो थर्ड पार्टी सिचुएशन के साथ पॉलिटिक्स खेल रहे हों।
ताकि थर्ड पार्टी सिचुएशन आप दोनों के बीच में से निकल जाए। थर्ड पार्टी सिचुएशन को अपना रियल फेस ना दिखा रहे हों, उनके साथ पॉलिटिक्स खेल रहे हों, ताकि वो आप दोनों को छोड़कर चली जाए या आप दोनों के बीच से निकल जाए और वो आपके साथ परमानेंटली रीयूनाइट हो पाएँ। ऐसी वाइब्रेशंस भी कुछ लोगों के लिए आ रही हैं। सप्रेशन, यहाँ पर नाइन की एनर्जी है और यहाँ पर टेन की एनर्जी है। बाय हार्ट वो चाहते हैं थर्ड पार्टी सिचुएशन में से बाहर निकलना, और अगर उन्होंने आपके ओवर किसी और रोमांटिक पर्सन को चूज़ किया है तो अब वहाँ से भी इनको धोखा मिला है, वहाँ से भी इनको रिस्पेक्ट नहीं मिली है, इज़्ज़त नहीं मिली है, जिसकी वजह से ये काफ़ी पेन में है, काफ़ी स्ट्रगल में है। और बाय हार्ट अब आपके person every third party situation, चाहे वो कुछ भी हो आप दोनों के बीच में, उसमें से निकलना चाहते हैं। नाइन की एनर्जी, टेन की एनर्जी, इस रफ साइकिल को ख़त्म कर देना चाहते हैं और कोई रफ साइकिल आप दोनों के बीच में से बहुत जल्द ख़त्म होता हुआ भी दिखाई देता है। बाय हार्ट कंप्लीशन की एनर्जी बहुत स्ट्रॉन्ग है। अब आपके पर्सन आपकी याद में इतना ज़्यादा तड़प रहे हैं कि उन्हें हर हाल में कंप्लीशन चाहिए, रीयूनियन चाहिए, वेडिंग चाहिए, चाहे अब इसके लिए उन्हें कुछ भी करना पड़े, थर्ड पार्टी को मैनिपुलेट करना पड़े, थर्ड पार्टी को धोखा देना पड़े, कुछ भी करना पड़े वो करेंगे, लेकिन अब आपके साथ वो रीयूनाइट होकर रहेंगे। ऐसी वाली वाइब्रेशंस यहाँ पर हैं। अगर हम जोडियक साइंस की बात करें तो Gemini, Libra and Aquarius, Cancer, Pisces and Scorpio, Aries, Leo and Sagittarius की एनर्जी काफ़ी ज़्यादा प्रोमिनेंट है। हो सकता है ये energies आपके लिए काफ़ी इम्पॉर्टेंट हो या फिर आपके पर्सन के लिए काफ़ी इम्पॉर्टेंट हो। अगर हम नंबर और डेट्स की बात करें तो seven, sixteen, twenty five, three, twelve, twenty one, thirty, one, nineteen, twenty eight, ten, nine, eighteen, twenty seven, ये नंबर, ये डेट्स आप में से काफ़ी ज़्यादा लोगों के लिए प्रोमिनेंट एंड इंपॉर्टेंट हो सकती हैं। ज़रूरी नहीं है सबसे जोडियक साइंस नंबर और डेट्स रेजोनेट करें। अगर आपसे energies रेजोनेट करती हैं तो ये रीडिंग आपके लिए है, और अगर आपसे energies रेजोनेट नहीं करती है तो ये रीडिंग आपके लिए नहीं है, क्योंकि हर रीडिंग में कहती हूँ कि ये रीडिंग जनरल है। सो अब हम चेक कर रहे हैं उनका नेक्स्ट एक्शन क्या हो सकता है, कब तक हो सकता है। पेशेंस का कार्ड है और चेक करते हैं। मैं तीन कार्ड्स निकालूंगी नेक्स्ट एक्शन के लिए। क्लिंजिंग टू द पास्ट का कार्ड है और one more card and letting go का कार्ड है। नेक्स्ट एक्शन की बात अगर मैं करूँ यहाँ पर तो एकदम से नेक्स्ट एक्शन आपको इनकी तरफ से नहीं रिसीव होगा, जबकि ये इतने ज़्यादा पेन में हैं, इतना ज़्यादा आपको मिस कर रहे हैं, बाय हार्ट आपके साथ रीयूनियन चाह रहे हैं, वेडिंग चाह रहे हैं, लेकिन स्टिल थर्ड पार्टी सिचुएशन से बाहर निकल के आ पाना इनके लिए काफ़ी टफ है। अब मैं बताती हूँ कि नेक्स्ट एक्शन में क्या हो सकता है। आपके पर्सन ना अभी एक स्ट्रेटजी बनाने वाले हैं, एक प्लानिंग बनाने वाले हैं एंड उस प्लानिंग को बनाकर उस पर वर्क करने वाले हैं। आपको कांटेक्ट करने वाले हैं फाइव वीक्स में, फाइव डेज़ में या फिर कुछ लोगों के लिए फाइव मंथ्स में। एंड आप दोनों के बीच में जो थर्ड पार्टी सिचुएशन है उसको लेट गो करने वाले हैं। सेवन से एट डेज़, सेवन से एट वीक्स कई लोगों के लिए प्रोमिनेंट हो सकते हैं जब आपके पर्सन थर्ड पार्टी सिचुएशन को लेट गो करके आपकी तरफ एक्शन लेंगे एंड आपसे कांटेक्ट करेंगे, लेकिन आपके साथ रीयूनाइट होने में इनको टाइम लगेगा। ये पास्ट की सारी बुरी बात, बुरी एक्सपीरियंसेस को या फिर बुरे जो भी इन्होंने कर्मा किए हैं उनको, या फिर इन्होंने जो आपके साथ बुरा किया है उनको, उनको पीछे छोड़कर, उनको भुलाकर या उनके लिए माफ़ी मांगकर आपको ये कहेंगे कि चलो एक नई शुरुआत करते हैं और उन्हें एक मौका आप प्लीज़ दे दो। वो आपको ये कहेंगे कि वो आपको इमोशनली बहुत मिस करते हैं, तो चलो इस रिश्ते में सारी टेंशन्स को लेट गो करके इस कनेक्शन में चीज़ों को एक नया चांस दें, एक नया मौका दें एंड रिक्रिएट करने की कोशिश करें, जो कि आसान नहीं होगा, ना कि ना ही आपके लिए और ना ही उनके लिए। आप में से कुछ लोगों के लिए तो ये भी दिखाई देता है कि आपके पर्सन जब आप प्रेग्नेंट थे तब आपको छोड़ गए और अब आपकी लाइफ में वापस आएंगे तो शायद आपके लिए उनको फॉरगिव करना बहुत ही टफ हो जाएगा। मैं यहाँ पे ये भी कुछ लोगों के लिए स्ट्रांगली फील कर पा रही हूँ कि आप अपने पर्सन से बेइंतहा मोहब्बत करते हो, लेकिन जिस प्रकार से और जिस सिचुएशंस में उन्होंने आपका दिल तोड़ा है, आपके लिए उन्हें माफ़ कर पाना बहुत ही मुश्किल है। तो कहीं ना कहीं आपका मन तो चाहेगा कि आप अपने पर्सन को एक्सेप्ट कर लो, लेकिन स्टिल जो आपका दिल टूटा है उसकी वजह से आप चाहोगे कि धैर्य रखूं, पेशेंस रखूं, सब्र रखूं एंड देखूं क्या ये पर्सन सच में सुधर के आया है या सच में सुधर के आई है, और अगर येस देन ही एक्सेप्ट करूं, ऐसे ही वाइब्रेशंस हैं। तो परमानेंट रीयूनियन या वेडिंग होने में तो टाइम है, लेकिन रिकन्सिलेशन आप में से बहुत सारे लोगों का सेवन से एट डेज़ में या सेवन टू एट वीक्स में होता हुआ दिखाई देता है। Congratulations in advance, may God bless you. और अगर आपके पर्सन एक नया मौका मांगे तो एक नया मौका उन्हें ज़रूर दो एंड देखो, वेट एंड वॉच करो कि वो क्या कर रहे हैं और क्या वो इस लायक हैं कि वो आपके लाइफ पार्टनर बन सकें। अब हम चेक करते हैं कि आपके लिए क्या गाइडेंस है। वैसे तो मैंने आपको एडवांस में गाइडेंस दे दी है बिना चेक करे, बट स्टिल चेक करते हैं कुछ और गाइडेंस जो डिवाइन देना चाहती है। अ, आपको हिम्मत नहीं हारनी है, स्ट्रॉन्ग बनना है, बोल्ड बनना है। एंड अगर आपके करियर के कुछ कार्य रुके हुए हैं, ठीक है? आप भी हो सकता है कि अपने पर्सन को बहुत मिस करते हो एंड करियर में काफ़ी ज़्यादा स्टक हों तो करियर में आगे बढ़ते रहें। करियर को दाव पे मत लगाइए, करियर में कॉम्प्रोमाइजेस क्रिएट मत कीजिए। आप में से बहुत सारे लोग अपने पर्सन के सपनों में खोए रहते हैं तो ऐसा आपको नहीं करना है, हकीकत में जीना है, प्रेजेंट में जीना है और डेफिनेटली ब्यूटीफुल प्रेजेंट क्रिएट करने की कोशिश करनी है, जिसके कंक्लूजन्स, जिसके परिणाम स्वरूप ब्यूटीफुल फ्यूचर आप लोगों का क्रिएट होगा। अगर आप लोगों का मन बहुत ज़्यादा अशांत रहता है, परेशान रहता है, काफ़ी ज़्यादा आप डिस्टर्ब रहते हैं अंदर से, तो आप लोगों को मेडिटेशन करनी है, खुद को शांत करने की कोशिश खुद से करनी है। लोगों के मैनिपुलेशन में आपको नहीं आना है, जो भी डिसीज़न लेना है खुद की समझदारी से लेना है, खुद की सोच से, खुद की समझ से लेना है। और अगर आप में से कुछ लोग बहुत ज़्यादा ट्रांसफॉर्मेशन के फेज से गुजर रहे हैं, आपको लगता है कि लाइफ में कभी भी कुछ भी सही नहीं हो सकता, तो ऐसा नहीं है, क्योंकि टाइम कभी भी एक जैसा नहीं रहता और लाइफ में सब कुछ सही हो जाता है विद टाइम। तो आपको पॉजिटिव रहना है, होपफुल रहना है एंड डेफिनेटली प्रेयर्स और मैनिफेस्टेशंस करनी है और सबसे पहले खुद की लाइफ को इम्प्रूव करने के लिए एफर्ट्स लगाने हैं। सो कॉन्ग्रेचुलेशंस इन एडवांस, बहुत सारे लोगों का रिकन्सिलेशन होने वाला है। May God bless you, take care, bye for now, have a good day and take care.